हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? मैं बिल्कुल ठीक हूँ और उम्मीद करती हूँ आप लोग भी बिल्कुल ठीक होंगे। Gossip Town देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ कृतिका। prabhas की मच अवेटेड फिल्म adipurush होने वाली है 16 जून को रिलीज। इस फिल्म का बेसब्री से फैन को इंतजार है। ये फिल्म की एडवांस बुकिंग शुरू हो चुकी है। फिल्म में prabhas के ऑपोजिट है kriti Sanon, sunny Singh है और इस फिल्म में सैफ अली खान भी हैं। तो वही इस फिल्म से फैंस की काफ़ी उम्मीदें जुड़ी हुई हैं। लेकिन हर कोई आपको ये बताना चाहता है कि आखिरकार जो ये फिल्म है मेगा बजट फिल्म है, 500 करोड़ का you know इस फिल्म में लागत लगी है। और अब ऐसे में मैं आपको बताने वाली हूँ कि मेकर्स ने ना फिल्म की रिलीज से पहले ठीक कुछ दिन पहले एक बहुत बड़ा फैसला ले लिया है। और ये बड़ा फैसला है कि अब जब 16 जून को ये फिल्म रिलीज होगी तो हर थिएटर में एक सीट रहेगी खाली। जी हाँ, किसके लिए ये सीट खाली रखी जा रही है, आखिर कौन होगा वो जो कि इस सीट का होगा असली हकदार? तो चलिए आपको बताते हैं और मेकर्स ने ऐसा फैसला क्यों लिया, इसके पीछे की वजह भी बताना ज़रूरी है। तो गाइज अगर नहीं किया मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब तो do subscribe my channel Gossip Town. Video पसंद आए वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर लीजिएगा। देखिए आपको बताना चाहती हूँ कि जो मेकर्स है ये ओम राउत की डायरेक्शन में बनी फिल्म है, 500 करोड़ की लागत से बनी है और मेकर्स ने अब बड़ा फैसला लिया है। सबसे बड़े जो राम भक्त है यानी कि हनुमान जी, जी हाँ भगवान हनुमान के लिए हर थिएटर में एक सीट ऑलवेज रिजर्व्ड रहेगी। ये बड़ा फैसला लिया गया है, उनको डेडिकेटेड रहेगी ये सीट। और अब ऐसे में फैंस काफ़ी ज़्यादा खुश है क्योंकि पूरी तरीके से ये जो फिल्म है ये भक्ति मय वाली फिल्म है और इस भक्ति में अब डूबना चाहता है हर कोई। तो गाइज आप लोग भी बांध लीजिए अपनी सीट बेल्ट और हो जाइए तैयार क्योंकि 16 जून को adipurush होने वाली है रिलीज और अब हनुमान जी भी आप लोगों के साथ देखेंगे ये फिल्म क्योंकि अब थिएटर्स में एक सीट को हनुमान जी के लिए रखा गया है पूरी तरीके से रिजर्व्ड। कैसा लगा वीडियो ज़रूर बताइएगा कमेंट में। इस वीडियो में इतना ही।